Hello everyone, my name is Chandan Singh. Guys, spoken English में कई बार आपको adverbs of frequency की जरूरत पड़ेगी दोस्तों। ये छोटे छोटे वर्ड आपको आने चाहिए, जिसमें से जो जो आप पहले से जानते हो तो जानते ही होंगे, फिर भी मैं दोहरा देता हूं। जैसे कि always है, तो always का इस्तेमाल हम करते हैं हमेशा के तौर पे। को जो काम आप हमेशा करते हैं, वो अंग्रेजों को ज्यादा हिंदी, मतलब ज्यादा क्या हिंदी पता ही नहीं है, तो अंग्रेज इसको परसेंटेज के हिसाब से देखते हैं। मतलब always का मतलब कि हंड्रेड परसेंट आप उसे करते ही करते हैं। अगर मैं बोलूं कि I always drink milk, Hindi में है कि मैं हमेशा दूध पीता हूं, तो always लगते उसकी जो frequency है, अंग्रेज समझेगा कि दूध पीने का जो frequency है वो हंड्रेड परसेंट है, यानी कि दूध पीता ही पीता है जी। I always go to park, Hindi में मैं हमेशा पार्क जाता हूं। अंग्रेजों के हिसाब से क्या है, ये frequency को दिखाता है कि adverb of frequency है कि कोई काम होता है तो उसकी frequency क्या है। तो always का मतलब हमेशा। इस पर आप सवाल पूछे या आप पॉजिटिव में जवाब दे। जैसे आपने बोला कि आ, किसी से सवाल पूछा कि क्या तू हमेशा उस लड़की से बात करता है, तो do you always talk to that girl. जब आप सेंटेंस बनाएंगे तो always और जितने भी है इनका जो पोजीशन है अधिकतर सब्जेक्ट के तुरंत बाद ही रखा जाता है। जैसे कि I always, she always, he always, you always, वो हमेशा यहां आती है। शी फिर always लगाइए कि she always comes here, इस तरीके से बोले। तो क्लियर है, फटाफट करते हैं गाइस। फिर आपने सुना होगा usually. usually का मतलब होता है आम तौर पर। usually, usually को अगर अंग्रेजों के हिसाब से देखें तो इस frequency को वो 90% के करीब मानते हैं, आसपास ही मानते हैं, always से थोड़ा सा कम पावर का usually. जैसे कि आमतौर पर मैं उससे बात करता हूं तो I usually talk to her. आमतौर पर मैं एक ग्लास दूध पीता हूं, I usually drink a glass of milk. आमतौर पर वो मेरी मदद करती है, she usually helps me. तो आमतौर पर करती है, it means कि हमेशा नहीं करती है बट करती है, 90% के करीब आप मान सकते हैं। क्लियर है? फिर आता है या तो नॉर्मली कहते हैं या generally कहते हैं। तो नॉर्मली या generally आप यूज करते हैं, इसका मतलब भी हिंदी में देखें तो साधारणतः, यानी कि अंग्रेजों के हिसाब से देखें तो ये भी वही अस्सी नब्बे परसेंट, अस्सी परसेंट मान लीजिए, थोड़ा सा हल्का usually से थोड़ा सा कम दिखाता है ये नॉर्मली generally. जैसे आपने बोला कि generally I like rice, यानी कि generally मुझे राइस पसंद है, तो generally का मतलब पूरा हंड्रेड परसेंट नहीं, generally का मतलब अस्सी परसेंट के करीब समझो कि हाँ मुझे राइस पसंद है। Generally she हेल्प्स मी, यानी कि 80% तक ऐसा होता है कि वो मेरी मदद करती है generally, यानी कि साधारणतः अगर देखिए normally she helps me. Clear है गाइस? उसके बाद आता है often या frequently. तो often का मतलब अक्सर होता है, frequently का मतलब होता है बारंबार। तो इसको भी वही 70-80 मतलब 70% मान लीजिए परसेंटेज के हिसाब से अगर देखें तो। हालांकि किसी किताब में इस तरह परसेंटेज नहीं लिखा होता है, बट एक तरीका आपको बता रहा हूं कि सबसे हाई always को माना गया, फिर उससे कम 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 होता जाएगा। ये मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं गाइस। तो often frequently का इस्तेमाल है कि I often talk to her, तो मैं अक्सर उससे बात करता हूं, और I always talk to her, तो फर्क नहीं है। तो ये फर्क आपको समझना है गाइस। और या frequently, I frequently talk to her, तो frequently का मतलब है बार बार बात करता हूं, बट फिर भी always को ज्यादा रखा गया है कि 100% दिखाता है कि always हमेशा। फिर आता है sometimes. sometimes का मतलब होता है कभी कभी, यानी कि 50% मान लीजिए कि कभी कभी वो यहां आती है, तो she sometimes comes here, तो sometimes है, इसमें एस लगा हुआ है, और इसको भी आप सब्जेक्ट के तुरंत बाद ही रखेंगे, बट spoken english में लोग आगे पीछे भी कर देते हैं, ऐसे भी कह देते हैं कि sometimes she comes here, sometimes I go there, ऐसे बोल देते हैं, बट अधिकतर सब्जेक्ट के तुरंत बाद ही आपको रखना है दोस्तों। उसके बाद आता है occasionally. ये सब वो है जो आप यूज करते हैं, बस मैं आपको बता रहा हूं कि किसको कब यूज करना है। occasionally का मतलब भी कभी-कभी मान लीजिए हिंदी में, बट इसकी वैल्यू 30% की है, तो समझ लीजिए कि sometimes से भी कम है। तो अगर कोई कहता है कि she sometimes comes to me और कोई कहता है कि she occasionally comes to me, तो अंग्रेज लोग ना ये वर्ड सुन के समझ लेते हैं कि अच्छा sometimes का मतलब ठीक है और occasionally का मतलब कि sometimes से भी कम, ऐसे समझते हैं गाइस। वो हिंदी पे आप ना जाए। क्लियर है? occasionally जैसे आपने बोला कि आई occasionally ड्रिंक, तो मैं कभी कभार occasionally you know पी लेता हूं। फिर आता है seldom. seldom का मतलब है शायद ही कभी, शायद ही कभी, तो यानी कि 10% इसकी वैल्यू समझ लीजिए। आई seldom ड्रिंक बियर, शायद ही कभी मैं बियर पीता हूं। आई seldom स्मोक, शायद ही कभी मैं स्मोक करता हूं। She seldom goes to park, शायद ही वो कभी पार्क जाती है। seldom एकदम ना के बराबर है ये, 10%। rarely करते हैं, rarely कहते हैं तो उसका मतलब बिल्कुल 5% है। हिंदी में उसको भी कभी कभार कहते हैं rarely. She rarely takes exercise, शायद ही कभी वो एक्सरसाइज करती है। तो कोई seldom बोलता है और rarely बोलता है तो आप समझ जाएंगे कि अच्छा seldom मतलब फिर भी 10% है, rarely का मतलब तो पूरा ही नेगेटिव है कि बिल्कुल 5%। तो क्लियर समझ में आ रहा है? उसके बाद आता है एक never. तो never तो क्लियर ही कि never का मतलब बिल्कुल 0% है कि कभी नहीं जी। शी never comes here, यानी कि वो कभी नहीं यहां पर आती है। I never talk to her, मैं उसे कभी नहीं बात करता। She never understands my feelings, वो कभी भी मेरे फीलिंग को नहीं समझती है।
तो इसका आप इस्तेमाल करेंगे दोस्तों, इस पर आप सवाल करें या जवाब दें। आपको जब इसका इस्तेमाल करना है तो क्लियर है कि आप पहले सब्जेक्ट बोलेंगे, सब्जेक्ट के तुरंत बाद आप इन चीजों को रखेंगे, जैसे I always, you always, I usually, she generally, ऐसे आप लिखेंगे। हालांकि स्पोकन में आगे पीछे इंसान कर देता है, कोई चेक नहीं करता, बट ग्रामेटिकल एरर अगर ना हो तो आपको सब्जेक्ट के तुरंत बाद रखना है। ठीक है, क्लियर है गाइस? तो चूंकि मैं प्रेजेंट इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर समझा रहा था, कई बार ऐसा होता है कि इज आर एम है तो इज आर एम के बाद रखना पड़ता है कि आई एम always, फिर ऐसे करना पड़ता है। उसी प्रकार से अगर मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब लग रहे हैं जैसे कि यू शुड, तो फिर शुड के बाद रखेंगे you should always go there. तो फिलहाल तो मैं सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात कर रहा था, इसलिए मैंने आपको बताया कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद रखिए, क्योंकि उसमें तो कोई हेल्पिंग वर्ब होता नहीं है। She always goes, I always go, ऐसे। तो बस यही था आपका adverb of frequency. I hope कि आपके समझ में आया होगा दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। Thank you guys.